हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। English की आज की क्लास में हम बाइलिंगुअल मेथड पढ़ेंगे। इससे पहले हम दो मेथड पढ़ चुके हैं, एक था आपका ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड और एक था आपका डायरेक्ट मेथड। ठीक है, अगर आपने वो मेथड नहीं देखी है तो आप चैनल पर जाकर दोनों मेथड की वीडियो देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं बाइलिंगुअल मेथड से। तो इन मेथड में आपका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो यही रहता है कि इन मेथड को किसने डेवलप किया है। क्वेश्चन आपसे सीधा सीधा पूछा जाता है, हु इन्वेंटेड बाइलिंगुअल मेथड, तो वहाँ पर आपको आंसर देना होगा कौन, सी जे डॉटसन। ठीक है, इस मेथड को किसने डेवलप किया है, सी जे डॉटसन ने। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है इसका, this is the most common way of teaching English, यानी कि English की टीचिंग का सबसे कॉमन वे है, यानी कि सबसे कॉमन जो रास्ता बोल सकते हैं, सबसे कॉमन मेथड बोल सकते हो, कौन सा है आपका, बाइलिंगुअल मेथड है। ठीक है, नेक्स्ट क्या पॉइंट है इसका, two languages are used in this method. इस मेथड में कौन-कौन सी, इस मेथड में आपका टू लैंग्वेज यूज़ होती हैं। कौन-कौन सी टू लैंग्वेज है, एक तो है आपकी मदर टंग और दूसरी क्या है, टारगेट लैंग्वेज, यानी कि जो भाषा हम सिखा रहे होंगे क्लास में। ठीक है, जैसे English की है तो फिर वो आपकी English हो जाएगी, या फिर और कोई फॉरेन लैंग्वेज है तो वो आपकी टारगेट लैंग्वेज हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्या पॉइंट है आपका, it is a midway between translation cum grammar method and direct method. तो ये कौन-कौन से मेथड के बीच का मेथड है, तो ये मेथड है आपका ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड ही है, ट्रांसलेशन कम ग्रामर मेथड जो है वो ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड ही है। ठीक है, और फिर है आपका डायरेक्ट मेथड, इन दोनों मेथड के बीच का ये मेथड है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपसे पूछा भी गया था question, which method is a midway between grammar translation method and direct method. ठीक है, 2019 में ये क्वेश्चन आपसे आया हुआ है, ऑब्जेक्टिव में था तो वहाँ पर आपको ऑप्शन चूज करना था। ठीक है, अब इस मेथड में होता क्या है, इस मेथड में क्या करते हैं, mother tongue is use to clear the meaning. ठीक है, इस मेथड में क्या है कि जो टीचर है वो ट्रांसलेट करेगा लेकिन पूरा ट्रांसलेशन नहीं करेगा, यानी कि वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट नहीं करता, करता है। टेक्स्ट जो होगा उसको रीड करेगा, उसमें जो डिफ़िकल्ट वर्ड होंगे या फिर कुछ ऐसे वर्ड हैं जो मीनिंग नहीं है उनकी, मतलब एकदम से बच्चों को समझ नहीं आएगी, तो सिर्फ उन मीनिंग उन चीज़ों को ही वो मदर टंग में ट्रांसलेट करेगा, बाकी चीज़ें ट्रांसलेट नहीं करेगा। और इस मेथड में याद रखिएगा बच्चा मदर टंग यूज़ नहीं करता। ठीक है, बच्चा या चिल्ड्रन स्टूडेंट्स कुछ भी आ जाए तो वो आपकी मदर टंग को यूज़ नहीं करेंगे, वो टारगेट लैंग्वेज ही यूज़ करेंगे। ठीक है, टीचर यूज़ करेगा मदर टंग, वो भी कब, जब ज़रूरत होगी, जहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी सिर्फ वहाँ पर यूज़ करेगा, कंटिन्यूस उस मदर टंग को यूज़ नहीं कर सकता। जैसे मान लीजिए पूरा का पूरा है तो उसको ऐसे मतलब पूरा ट्रांसलेट करके नहीं पढ़ाएगा, फिर तो वो ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड आ जाएगा, वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करके। इसमें वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन नहीं होता, जहाँ पे डिफ़िकल्ट वर्ड आएंगे उनको ही ट्रांसलेट करेगा, वो भी किसमें, मदर टंग में। ठीक है, चिल्ड्रंस, अगला नेक्स्ट पॉइंट वही था आपका, children are not allowed to use mother tongue, ठीक है, चिल्ड्रन को अलाउ नहीं करते हैं, ठीक है, उनको अनुमति नहीं होती है मदर टंग को यूज़ करने की। टीचर यूजेस, टीचर ही यूज़ करते हैं किसको, मदर टंग को, व्हेन नीडेड, जब आवश्यकता पड़ती है, जब ज़रूरत होती है मदर टंग की, तो टीचर वहाँ पर यूज़ करेगा, ठीक है। सैंडविच टेक्निक इज़ यूज, ठीक है, इस मेथड में कौन सी टेक्निक यूज़ होती है, सैंडविच टेक्निक। तो ये क्या होती है, ये होती है आपकी थ्री पी इसमें आते हैं, एक आपका आता है प्रेजेंटेशन, दूसरा आता है प्रैक्टिस और तीसरा आता है, अ, प्रोडक्ट, ठीक है। तो उसमें क्या होता है प्रेजेंटेशन में, यानी कि आप प्रेजेंट करेंगे, ठीक है, बच्चों के सामने। फिर प्रैक्टिस में क्या है, बच्चों की बार बार उस चीज़ पर अभ्यास कराया जाएगा, यानी कि प्रैक्टिस करवाई जाएगी, और प्रोडक्ट में आ जाएगा, फिर बच्चा उस चीज़ को जब सीख जाएगा तो उसको फिर बोलेगा, ठीक है, तो वो आपका प्रोडक्ट में आ जाएगा। तो सैंडविच टेक्निक इसमें यूज़ होती है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें क्या है कि, अ, इसकी मेरिट्स और डिमेरिट्स हैं, ठीक है। तो मेरिट्स पर आते हैं, क्या है, first bilingual method is cheap, ये सबसे चीप मेथड है, यानी कि सस्ता मेथड इसको बोल सकते हो, ठीक है। It is also stresses speech practice, ठीक है। तो ये स्पीच की जो प्रैक्टिस है, यानी कि बोलने की जो प्रैक्टिस है, उस पर दबाव डालता है, ठीक है, दबाव बनाता है ये method. It saves the times, ये जो टीचर का क्या है, टीचर का टाइम भी बचाता है, लेबर यानी कि उसकी जो मेहनत होती है उसको और उसकी एनर्जी को भी सेव करता है, ठीक है। टीचर के टाइम को, लेबर को और एनर्जी को सेव करना है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है this method does not need a trained teacher, ठीक है। इस मेथड में क्या है, ट्रेंड टीचर की ज़रूरत नहीं होती, एकदम ट्रेंड टीचर। उसमें आपके ट्रेंड टीचर किसमें चाहिए होंगे, डायरेक्ट मेथड में। वहाँ पर क्या है, जब जो भी लैंग्वेज है टारगेट लैंग्वेज में ही ट्रांसलेट करना, ट्रांसलेट तो वहाँ करते ही नहीं है, टारगेट लैंग्वेज में ही समझाओगे तो क्या है, टारगेट लैंग्वेज का क्या कहते हैं, उस जो भी टीचर पढ़ा रहा है वहाँ पर उस टीचर को अच्छे से वो लैंग्वेज आनी चाहिए। अगर English पढ़ा रहा है तो क्या उसको English बहुत अच्छे से आनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि वो मदर टंग का तो वहाँ यूज़ करेगा नहीं बच्चों को समझाने में, उस टारगेट लैंग्वेज का ही यूज़ करेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, audio visual aids are not much needed, ठीक है। इसमें जो आपकी दृश्य श्रव्य सामग्री होती है उनका मतलब यूज़ करना कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है, बहुत ज़रूरत नहीं पड़ती है उनकी, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, it is suited to all the types of, ये सूट करता है यानी कि अनुकूल है किसके लिए, to the all types of school located, मतलब सभी प्रकार के स्कूल के लिए ये क्या है, अनुकूल या उचित मेथड है, ठीक है। लोकेटेड यानी कि स्थित है कहाँ पे, रूरल और अर्बन एरिया में, ठीक है। जो ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में जो भी स्कूल बने हुए हैं उन सभी प्रकार के जो स्कूल हैं उन सभी के लिए एक उचित मेथड है आपका कौन सा, बाइलिंगुअल मेथड, ठीक है, क्योंकि इसमें दोनों लैंग्वेज यूज़ हो रही है ना आपकी, तो बच्चा ईजिली उस चीज़ को समझ लेगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्या है, इसकी डिमेरिट्स देख लेते हैं। Reading and writing are ignore, ठीक है, रीडिंग और राइटिंग पर इतना महत्व नहीं दिया जाता है इसमें। स्टूडेंट्स आर पैसिव लिसनर्स, ठीक है, पैसिव लिसनर्स को यहाँ पर लिख लेना, मैं लिखना भूल गई, निष्क्रिय श्रोता, ठीक है, मतलब बच्चे एक्टिव नहीं रहते हैं, ठीक है, क्योंकि उनसे कुछ करवा तो रहे नहीं हैं, ठीक है। तो जो आपके क्या कहते हैं स्टूडेंट्स होंगे या चिल्ड्रंस होंगे वो क्या होंगे, निष्क्रिय श्रोता होंगे, यानी कि पैसिव लर्नर्स लिसनर्स होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, grammar is not taught systematically. जो ग्रामर है वो एक सिस्टम से यानी कि एक तरीके से नहीं सिखाई जाती है, ठीक है, to the learners in this method, ठीक है। इस मेथड में क्या है, जो ग्रामर है बच्चों को यानी कि लर्नर्स को वो सिस्टमेटिक तरीके से नहीं सिखाई जाती है, ठीक है। तो जो बाइलिंगुअल मेथड था आपका किस मेथड का मिडवे था, तो वो आपका डायरेक्ट मेथड और था आपका ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, इन दो मेथड के बीच का मेथड है, ठीक है, इनका कॉम्बिनेशन भी बोल सकते हो, ठीक है। इसमें वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन नहीं किया जाएगा, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। और क्या कहते हैं, इस मेथड में क्या है कि जो टीचर होगा वही मदर टंग का यूज़ करेगा, ठीक है, वो भी कब, जब ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, जब उसकी नीड होगी तभी वो मदर टंग का यूज़ करेगा, अदरवाइज़ नहीं करेगा, ठीक है, इस चीज़ को भी ध्यान रखना। बाकी इसको, इसके इन्वेंटेड कौन है, मतलब who, who invented bilingual method, तो आप समझ जाए, इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, ठीक है। और नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे आपका जो डॉक्टर वेस्ट का मेथड है उसके साथ, ठीक है। और वो जो दो, दोनों मेथड हैं आपके, उनको अच्छे से तैयार कर लेना। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye bye, take care.